हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Cocrico Cavaliers versus Soca Kings के बीच जो आज का टी टेन का मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीमों के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और हेड टू हेड कंपेरिजन करके जानेंगे कि कौन सा प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करता है और कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग की टीम्स में लेना चाहिए। तो दोस्तों एक बार फिर से हो रही है आपको टीम बनाते समय बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन, खास करके दोस्तों Cocrico Cavaliers की तरफ से, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस इस सीजन का बहुत ही खराब चल रहा है। तो यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन तो देखेंगे ही और जानेंगे दोस्तों कौन से प्लेयर को आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एनालिसिस के ऊपर। तो तेईसवां मुकाबला है दोस्तों टी टेन का और वेन्यू की बात की तो ब्रायन लारा स्टेडियम में ये मुकाबला खेला जाएगा। और जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर आपको हाई स्कोरिंग मैच के साथ साथ बैट्समैन को बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो ये दोस्तों जो पिच रिपोर्ट है पूरी पूरी करंट पिच रिपोर्ट है। अभी तक इस सीजन में दोस्तों बाईस मुकाबले खेले जा चुके हैं और जो भी टीम पहले बैटिंग की है दस बार जीती है और जो टीम यहाँ पर चेस की है दोस्तों ग्यारह बार जीती है। तो यहाँ पर चेस करना थोड़ा सा आसान है और जो भी टीम दोस्तों यहाँ पर टॉस जीत रही है यही देखने को मिल रहा है कि वो पहले बॉलिंग करने का ही निर्णय ले रही है। अब बात कर लेते हैं हाईएस्ट स्कोर के, तो यहाँ पर सोका किंग्स का ही दोस्तों 192 रन का हाईएस्ट स्कोर है केवल 10 ओवर में। एवरेज स्कोर की बात करें तो 110 के प्लस ही ज़्यादातर मैच में आपको एवरेज स्कोर देखने को मिलेगा। और लोएस्ट स्कोर की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर 82 रन का लोएस्ट स्कोर है। स्कोरिंग पैटर्न की दोस्तों बात की तो इधर मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा और बता दूं कि यहाँ पर 100 के प्लस दोस्तों सोलह बार स्कोर जा चुका है और सत्तर और सौ के बीच में पांच बार। तो यहाँ पर आपको अंदाजा लग गया होगा कि बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच आपको देखने को मिलेगा। और सत्तर के नीचे तो दोस्तों अभी तक यहाँ पर एक भी बार स्कोर बना ही नहीं है। तो यहाँ पर जो एवरेज स्कोर है 110 और 120 का ही है दोस्तों। अब वही बात कर लेते हैं रिसेंट के जो यहाँ पर पांच मुकाबले खेले गए हैं उसमें से देख सकते हैं कि लगातार यहाँ पर जो टीम पहले बैटिंग की है लगातार वो जीती है और उसका पिछला देखा जाए जो टीम यहाँ पर चेस की है वो जीती है। तो यहाँ पर टॉस तो उतना मायना नहीं रख रहा है, लेकिन फिर भी जो भी टीम यहाँ पर टॉस जीतेगी पहले फील्डिंग करने का ही निर्णय लेगी। अब दो, दोस्तों डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोनों टीम्स के रिसेंट मैचेस की विन रिकॉर्ड के ऊपर। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि Cocrico Cavaliers दोस्तों बहुत ही खराब परफॉर्मेंस है इनका इस सीजन का, सात मुकाबला खेले हैं और केवल एक ही मुकाबला जीते हैं। और वहीं सोका किंग्स की बात करें तो सात मुकाबला में से पांच मुकाबला जीत चुके हैं और अच्छी बात यह है कि दोस्तों इसी ग्राउंड पर पिछला मुकाबला हार कर आ रहे हैं। तो सारे मुकाबले दोस्तों इसी ग्राउंड पर खेले जा रहे हैं, तो उधर आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। और बात कर लेते हैं दोस्तों अब हेड टू हेड स्टैट्स के ऊपर। तो दोनों टीमों के बीच एक मुकाबला दोस्तों इसी सीजन खेला गया जिसमें दोस्तों वो मुकाबला सोका किंग्स पचासी रन से दोस्तों हराई थी Cocrico Cavaliers को। तो पचासी रन दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है दस ओवर के मुकाबले में। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग डायरेक्ट बात कर लेते हैं, जब एक मुकाबला दोनों टीम भिड़ी थी आमने सामने इसी सीजन, उस मुकाबले के पूरे यहाँ पर प्लेयर स्टैट्स के ऊपर। तो इसे देखकर आपको अंदाजा लग जाएगा कि कौन सा प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करता है और कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग की टीम्स में लेना चाहिए।
तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से। तो Cocrico Cavaliers की तरफ से बात करें तो रामडियाल ओपनिंग किए थे, सात रन ही बनाने पाए थे। डे स्वेन की बात करें तो तैंतीस रन, जे वार्नर की बात करें तेरह रन, जे जेम्स की बात करें जीरो रन, और यहाँ से बटाऊ सिंह की बात करें तो दोस्तों ग्यारह रन, और यहाँ से बीडेसी की बात करें सोलह रन, और एच मिचल की बात करें तो उन्नीस रन not out. तो यहाँ पर देखा जाए तो Cocrico Cavaliers की मतलब बहुत सारे बैट्समैन को मौका मिला था, तो जाहिर सी बात है सारे बैट्समैन परफॉर्मेंस अच्छा नहीं किए थे, केवल डी स्वेन अच्छा परफॉर्मेंस किए थे और नीचे से आकर दोस्तों मिचेल शानदार परफॉर्मेंस था, बाकी सारे यहाँ पर प्लेयर्स का अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था, एवरेज परफॉर्मेंस था। वहीं दोस्तों Soca Kings की तरफ से बात करें तो एल जुलैन दोस्तों इक्कीस रन बनाए थे, Sunil Narine sixty eight run not out, और जेसन मोहम्मद की बात करें तो उन्नीस run ninety three run not out. तो इधर से देखा जाए तो टॉप ऑर्डर का बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस था और सुनील नारायण जेसन मोहम्मद आउट भी नहीं हुए थे। तो इधर इधर से कंपेयर किया जाए बैटिंग ऑर्डर का तो दोस्तों Soca Kings का बैटिंग ऑर्डर बहुत ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस किया था Cocrico Cavaliers के खिलाफ। तो ऊपर मतलब आपको भी इसी इसी हिसाब से आपको भी टीम बनानी है देखकर। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों बॉलिंग को लेकर। तो डी स्वेन को केवल एक विकेट मिला था यहाँ से सीसीएल की तरफ से, और Sck की तरफ से बात करें तो यहाँ से रेमंड को चार विकेट मिला था, रवि रामपॉल को एक विकेट मिला था और एस शंकर को एक विकेट मिला था। और पिछला मुकाबला में रवि रामपॉल नहीं खेले थे, तो जाहिर सी बात इस मुकाबला में खेलने का चांसेस है। और देखा जाए तो दोस्तों ओवरऑल बैटिंग से भी शानदार परफॉर्मेंस था और बॉलिंग से भी शानदार परफॉर्मेंस था Soca Kings का। और ये मुकाबला भी जहाँ तक मुझे लग रहा है कि Soca Kings जीत जाएगी, क्योंकि Cocrico Cavaliers की बात करें तो बहुत ही खराब परफॉर्मेंस है दोस्तों अभी तक इनका इस सीजन का। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर क्या रहेगी Cocrico Cavaliers की प्लेइंग इलेवन जो कि पिछला मुकाबला हार करा रही है इसी ग्राउंड पर। तो आगे बढ़ने से पहले मैं बस यही बोलना चाहूँगा, अगर आपको दोस्तों हमारी एनालिसिस अच्छी लग रही हो तो मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। और आपको जैसे कि पता है Telegram पर मैं आपको बिल्कुल फ्री में टीम देता हूँ, तो लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री में टॉस के बाद टीम मिलती रहेगी और जो वीडियो मैं नहीं भी अपलोड करता हूँ जिस मैच के ऊपर, उसकी भी वहाँ पर आपको टीम मिलेगी। और पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा ताकि आगे के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो प्लेइंग इलेवन की बात करें तो पिछला मुकाबला में भी दोस्तों सेम ही प्लेइंग इलेवन था और उसके पिछले मुकाबले में भी सेम ही था। तो भले ही दोस्तों ये टीम मुकाबला हारते जा रही है, लेकिन प्लेइंग इलेवन में ज़्यादा बदलाव आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इनके प्लेयर्स के रिसेंट के टी टेन मैचेस के रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो एन बी डी सी की बात करें तो दोस्तों अभी फिलहाल ओपनिंग कर रहे हैं और केवल एकमात्र ये ऐसे मतलब ओपनर हैं जो कि दोस्तों अपनी टीम के खिलाफ शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं। चौबीस रन, बाईस रन और लास्ट मुकाबले में सैंतीस रन बनाए थे। और यहाँ से एफ रोज को पिछले मुकाबले में ओपनिंग भेजा गया था, ये भी पंद्रह रन की पारी खेले थे। तो अगर न्यूज़ आती है कि दोस्त एफ रोज एक बार फिर से ओपनिंग करेंगे तो ये आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए मस्ट पिक रहेंगे, स्मॉल लीग के लिए थोड़े से रिस्की रहेंगे। और जो सबसे बड़ा नाम निकल कर आ रहा है दोस्तों बी रामडियाल। तो बी रामडियाल आपको जैसे कि पता है कि फर्स्ट डाउन आते हैं बैटिंग करने, और उससे पहले दोस्तों ओपनिंग करते थे, पिछले मुकाबले में आए थे फर्स्ट डाउन। तो यहाँ से बी रामडियाल भी आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए रहेंगे, डी चार्ल्स भी ग्रैंड लीग के लिए। स्मॉल लीग की बात करें तो डी स्वेन जो कि बॉलर है, फिर भी इनका बैटिंग में रिकॉर्ड देखा है तो सभी मुकाबले में दोस्तों डबल डिजिट में इन्होंने रन बनाए हैं। तो डी स्वेन आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए रहेंगे और एन यहाँ से बीडेसी आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए। बाकी दोस्तों यहाँ पर जो मिडिल ऑर्डर का तीन मैंने बता दिया, ये दोस्तों एफ रोज और बी रामडियाल और डी चार्ल्स, ये आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए मस्ट पिक रहेंगे। आप चाहें तो यहाँ से डी चार्ल्स और रामडियाल दोनों में से एक को आप स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हैं।
जे वार्नर की बात करें, लास्ट मुकाबले में बैटिंग करने का मौका नहीं मिला था, बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है, तो इनको आप ग्रैंड लीग में ही ट्राई कीजिएगा। और एच मिचेल भी आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए ही बेस्ट रहेंगे। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो दोस्तों इधर से यहाँ से जे जगेसर आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, ए महेश आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे जो कि टॉप ऑर्डर के बॉलर हैं और अभी तक दोस्तों पाँच विकेट ले चुके हैं सात मुकाबले में। ए महेश की बात करें छः विकेट, और ये दोनों बॉलर को आपको लेकर ही चलना है। ए महेश दोस्तों अभी तक बहुत ही शानदार बॉलिंग कर रहे हैं, लास्ट मुकाबले में दो विकेट लिए थे, और जगेसर की बात करें ये भी शानदार बॉलिंग कर रहे हैं। पी विलियम्स की बात करें लास्ट मुकाबले में खेले तो थे लेकिन बॉलिंग नहीं किए थे, तो ये आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए। एन विडेसी की बात करें तो ये इनको तो आपको लेकर ही चलना है क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हैं। बॉलिंग से अगर एक या दो विकेट ले लेते हैं और आपको जैसे कि पता है बैटिंग से अच्छे फॉर्म है, तो एन विडेसी आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। डी चार्ल्स दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए, डी स्वेन आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए, और एफ रो उसकी बात करें ये आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए। तो डी स्वेन आपको पता है कि बॉलिंग मतलब बॉलिंग सेक्शन में है, लेकिन कभी बॉलिंग करते हैं कभी नहीं करते हैं, लेकिन बैटिंग दोस्तों टॉप ऑर्डर में आते ही है, तो ये आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे ही। अब दोस्तों उसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर सोका किंग्स की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो सबसे पहले मैं आपको इधर से ये बता दूं कि पिछले मुकाबले में दोस्तों इधर से आपको बदलाव देखने को मिला था, रवि रामपॉल नहीं खेले थे, उसके बाद दोस्तों एस शंकर नहीं खेले थे, और यहाँ पर के सिंह तो लगातार दो मुकाबले से नहीं खेल रहे हैं, इनकी जगह पर यहाँ पर रामवरण को खिलाया जा रहा था। तो जाहिर सी बात है कि दोस्तों इस मुकाबले में ज़्यादातर चांसेस है कि रवि रामपॉल खेल सकते हैं। बाकी जो प्लेइंग इलेवन इधर से आप लोग देख सकते हैं कि बॉलिंग में ही बदलाव होगा, टॉप ऑर्डर में बाकी जो प्लेइंग इलेवन यही रहने वाली है। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इनके सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो आपको जैसे कि पता है कि ये टीम अभी बहुत ही स्ट्रॉन्ग मतलब खेल रही है और बहुत ही शानदार फॉर्म में है, और सबसे बड़ा जो यहाँ पर स्टार्टिंग में ग्रैंड लीग के लिए आप लोग के लिए मैं बेस्ट पिक बताता हूँ कि एल जुलेन आपको लिए ग्रैंड लीग के लिए मस्ट ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि दोस्तों इस टीम के खिलाफ भी ठीक ही ठाक रिकॉर्ड है। और आपको मैं बता दूं कि दोस्तों एल जुलेन आपको पता है कि ओपनिंग करते हैं और विकेट कीपर से हैं, तो विकेट कीपिंग में भी पॉइंट देंगे, और ओपनिंग में अगर आप इनको कैप्टन बनाते हैं ग्रैंड लीग में, और जैसे कि आपको पता है कि Cocrico Cavaliers स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है, तो एल जुलेन आप लोग के लिए बेहतरीन साबित हो सकते हैं ग्रैंड लीग की टीम में। सुनील नारायण स्मॉल लीग के लिए, मोहम्मद स्मॉल लीग के लिए, तो टॉप के तीनों तो आप स्मॉल लीग में लेना ही है, और आप ग्रैंड लीग में चाहे तो एल जुलेन को कैप्टन बना सकते हैं। जे बिटेन को भी आप यहाँ से स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि इनका जो टॉप ऑर्डर का चारों बैट्समैन है चारों के चारों अच्छे फॉर्म में है। स्वेपॉल ग्रैंड लीग के लिए, और यहाँ से ग्लासगो को पिछले मैच में नहीं खेला गया था, तो इधर से सारे मतलब टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को आपको लेकर चलना है, क्योंकि सभी के सभी अच्छे फॉर्म में है। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो दोस्तों रेमंड को आपको लेकर चलना है, और यहाँ से जेसन मोहम्मद जो कि अभी तक दो ही विकेट लिए हैं, लेकिन बैटिंग से शानदार परफॉर्मेंस है। और वहीं बात करें के सिमंस जो कि दोस्तों बॉलिंग करते हैं लेकिन बैटिंग सेक्शन में है, तो के सिमंस को आप ले भी सकते हैं, क्योंकि मिनिमम तीन बैट्समैन को लेकर चलना है, तो यहाँ से के सिमंस आप लोग के लिए बेस्ट ही रहेंगे। तो रेमंड और जेसन मोहम्मद और के सिमंस और सुनील नारायण, इधर से दोस्तों चार मैंने बॉलर बता दिए, जिसमें से दोस्तों कुछ बैट्समैन भी है कुछ ऑलराउंडर भी हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों की दोस्तों बेंच पर बैठे हुए हैं एस शंकर अगर खेलते हैं तो ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। अभी तक दोस्तों बेस्ट विकेट लिए हैं सात विकेट, और रवि रामपॉल खेलेंगे तो ये भी आप लोग के लिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के लिए दोनों के लिए।
तो दोस्तों ये तो होगी हमारी पूरी हेड टू हेड स्टैट्स और एनालिसिस। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों अब की प्लेयर्स के ऊपर। तो की प्लेयर में दोस्तों Cocrico Cavaliers की तरफ से बात करें तो एन बीडीसी आप लोग के लिए की प्लेयर रहेंगे, एम महेश, डी स्वेन, जे जगेसर और यहाँ से बी रामडियल, ये पांच आप लोग के लिए की प्लेयर रहेंगे इस मुकाबले में। सोका किंग्स की तरफ से बात करें सुनील नारायण, जेसन मोहम्मद और यहाँ से बात करें जे बोटैन, एल जुलेन और सी रेमंड आप लोग के लिए रहेंगे की प्लेयर। तो ये तो होगी दोस्तों हमारी पूरी हेड टू हेड और पूरी रिसेंट के टी मैचेस की स्टैट्स और एनालिसिस। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आई होगी और हम लोग डायरेक्ट बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पर डायरेक्ट बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो आगे बढ़ने से पहले मैं बस यही बोलना चाहूँगा कि अगर आपको दोस्तों हमारी एनालिसिस अच्छी लगी हो तो बस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी। और चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा ताकि आगे के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहे। विकेट कीपर में बात करते हैं, यहाँ पर हमारे पास तीन ऑप्शन है, एल जुलेन और बी रामडियल और यहाँ से क्रुकसेंक। तो ये क्रुकसेंक तो दोस्तों आप लोग के लिए थोड़े से रिस्की रहेंगे। एल जुलेन आप लोग के लिए जैसे मैंने बताया कि स्मॉल लीग में तो आपको इनको लेकर चलना है और आप चाहें तो ग्रैंड लीग की टीम में इनको कैप्टन बना सकते हैं क्योंकि सीसीएल की टीम उतनी स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है, तो एल जुलेन आपको अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए दिख सकते हैं। और आप चाहें तो बी रामडियाल को भी ले सकते हैं ग्रैंड लीग की टीम में। फिलहाल तो मैं यहाँ से एल जुलेन के साथ जाऊँगा। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो एन बिडेसी को मैं ले रहा हूँ, जे बुटैन और के सिमंस को मैं ले रहा हूँ। आप चाहें तो के सिमंस और डी चार्ल्स दोनों को ले सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं के सिमंस को ले रहा हूँ क्योंकि के सिमंस और डी चार्ल्स दोनों का बैटिंग ऑर्डर सेम ही है और दोनों दोस्तों बॉलिंग करते हैं। पिछला मुकाबले में डी चार्ल्स को एक विकेट मिला था लेकिन बैटिंग से कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं था। तो अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। तो ऑलराउंडर सेक्शन में ज़्यादा कंफ्यूजन आपको नहीं हो रही। यहाँ से मैं जेसन मोहम्मद को लिया हूँ, सुनील रन और ए महेश को। अब बॉलिंग सेक्शन से बात करें डी स्वेन को यहाँ पर मैंने लिया, जे जगेसर और सी रमन को। अब बात कर लेते हैं एक प्लेयर जो मेरे बच जाते हैं, तो आप चाहें तो यहाँ से ए रामबरन को ले सकते हैं जो कि पिछला मुकाबले में शानदार बॉलिंग किए थे। नहीं तो दोस्तों आप चाहें तो डी चार्ल्स को ले सकते हैं जो कि मिडल ऑर्डर के ऑर्डर के बैट्समैन है और बॉलिंग पिछले मुकाबले में किए थे और एक विकेट भी लिए थे। तो दोस्तों फिलहाल मैं यहाँ से डी चार्ल्स के साथ जा रहा हूँ और टॉस के हिसाब से आपको जैसे पता है कि फाइनल टीम आपको बिल्कुल फ्री में Telegram पर मिलेगी, तो लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और आपको जैसे पता है अभी आईपीएल भी आने वाला है तो वहाँ पर आपको बहुत ही शानदार गिव है तो देखने को मिलेगा ही। और साथ में दोस्तों बिल्कुल फ्री में वहाँ पर आपको मैं टीम दूंगा। और आईपीएल में तो दोस्तों आपको पता है कि वहाँ पर छः सात आपको ग्रैंड लीग की टीम्स के साथ साथ स्मॉल लीग की भी टीम देखने को मिलेगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के ऊपर। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि यहाँ पर सुनील नारायण कैप्टन के लिए थोड़े से रिस्की इसीलिए रहेंगे क्योंकि पिछले मुकाबले में पूरी तरह से फ्लॉप हो गए थे, ना ही दोस्तों बॉलिंग से विकेट मिला था, ना ही दोस्तों बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस किए थे। तो आप चाहें तो सुनील नारायण, जसन मोहम्मद दोनों में से किसी को बना सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ से जसन मोहम्मद को कैप्टन बना रहा हूँ। और वाइस कैप्टन की बात करें तो डी स्वैन को फिलहाल मैं बना रहा हूँ वाइस कैप्टन, जो कि दोस्तों मिडल ऑर्डर का बैट्समैन है और बॉलिंग भी करते हैं। अगर आप चाहें तो डी स्वैन की जगह पर सुनील नारायण को बना सकते हैं। फिलहाल तो मैं इन्हीं के साथ जाऊंगा और फाइनल टीम आपको जैसे कि पता है Telegram पर मिलेगी। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने चार बैट्समैन को लिया है, एक विकेट कीपर और तीन यहाँ से ऑलराउंडर और तीन बॉलर को। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर।
तो दोस्तों ये रहने वाली है हमारी स्मॉल लीग की टीम की प्रीव्यू, जिसके ऊपर अभी हम लोग बहुत देर से डिस्कस कर रहे थे। तो जेसन मोहम्मद को मैंने लिया, इनको मैंने कैप्टन बनाया, डी सेवन को यहाँ से मैंने वाइस कैप्टन, और यहाँ पर मैं छः प्लेयर लिया हूँ दोस्तों सोका किंग्स की तरफ से, क्योंकि इनका रिकॉर्ड अच्छा है। और Cocrico Cavaliers की तरफ से बात करें तो केवल मैंने यहाँ पर पाँच प्लेयर लिया है। तो आप एक चेंजेस यहाँ पर यह भी कर सकते हैं कि डी चार्ल्स नहीं तो दोस्तों डी चार्ल्स की जगह पर आप चाहें तो यहाँ पर रामडियाल को भी ले सकते हैं, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में तो ज़्यादा कुछ आपको खास ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो मैंने यहाँ से बैटिंग सेक्शन में के सिमंस को लिया है, जय बुटैन को मैं ले रहा हूँ, एन बीडेसी को ले रहा हूँ, डी चार्ल्स को। बॉलिंग सेक्शन में एल जुलेन को मैंने लिया है, जो कि ग्रैंड लीग के लिए आप लोग के लिए कैप्टन के लिए मस्ट पिक रहेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में सुनील नारायण, जेसन मोहम्मद, ए महेश को मैंने लिया है, और मेरे कैप्टन रहेंगे Jason Mohammed, vice captain D Swain, और ये रहेंगे मेरे बॉलर में जगेसर, रेमंड और डी स्वेन। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ग्रैंड लीग में। तो ग्रैंड लीग में सबसे पहले मैंने क्या किया कि यहाँ पर मैं एल जुलेन को लिया हूँ ग्रैंड लीग की टीम में, और विकेट कीपर में बात करें तो बी राम डियाल को मैंने लिया और एल जुलेन को मैंने लिया। तो यहाँ पर मैं आपको ये मैं एक चीज़ ये बता दूँ कि दोस्तों जो सोका किंग्स के जो प्लेयर्स हैं इनके आपको जैसे कि पता है कि बहुत ही शानदार फॉर्म में चल रही है ये टीम। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि इनमें कुछ ही प्लेयर शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं सोका किंग्स की तरफ से, जैसे हो गया जेसन मोहम्मद जो कि हर मैच में परफॉर्मेंस कर रहे हैं, जे बुटेन, सुनील नारायण, एल जुलेन। और बॉलिंग से बात करें तो पिछले मुकाबले में यहाँ से ए रामबरान अच्छा परफॉर्मेंस किए थे। तो देखा जाए तो एक तरह से यहाँ पर मैं एक बॉलर जो कि पिछले मुकाबले में बॉलिंग किए थे जुलिन, इनको भी मैंने ले रखा है, जेसन मोहम्मद और सुनील नारायण, और यहाँ से ए रामबरान को मैंने लिया है। तो टोटल दोस्तों सोका किंग्स की तरफ से मैंने पांच प्लेयर लिया है, जिसमें से दोस्तों चार प्लेयर बॉलिंग करते हैं और जे बुटेन जो कि दोस्तों बॉलिंग नहीं करते हैं, बैटिंग करते हैं। और वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों Cocrico Cavaliers की तरफ से, तो बी रामदयाल को मैंने ग्रैंड लीग के लिए खास करके लिया और विडेसी को मैं ले रहा हूँ, जे डी चार्ल्स को, ए महेश को मैंने लिया और यहाँ से जगेसर और यहाँ से मैं लिया हूँ डी स्वेन को। तो ये दोस्तों रहने वाली है मेरे ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन। कैप्टन मैं यहाँ से बना रहा हूँ एल जुलेन को रिक्स उठाते हुए और वाइस कैप्टन जेसन मोहम्मद को। आप चाहें तो दोस्तों यहाँ पर मैं कैप्टन बना सकते हैं डी स्वेन को, नहीं तो दोस्तों आप एन विडेसी को भी कैप्टन बना सकते हैं। लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि दोस्तों सोका किंग्स के प्लेयर्स को ही कैप्टन बनाए, क्योंकि आपको जैसे पता है कि यहाँ पर सीसीएल का परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं। तो ये दोस्तों हो गई हमारी आज की वीडियो। यहाँ पर मैंने आपको बताया पूरा डिटेल एनालिसिस और साथ में दोस्तों स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पहली बार आए तो दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आए के सारे अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।